So hello friends, welcome back to this video. So देखो फ्रेंड्स, allahabad university के Main Campus में लगभग सभी स्टूडेंट का एडमिशन हो गया, ठीक है। बहुत ही अधिक मात्रा में स्टूडेंट का एडमिशन हो गया है, चाहे वो UGAT हो, चाहे वो PGAT हो या फिर कोई स्पेशल कोर्स हो, सबका एडमिशन लगभग लगभग हो गया है। बट अभी अंडर ग्रेजुएट में जैसे BA, BCA, अभी इसमें कुछ सीटें बाकी हैं। तो आज के इस वीडियो में हम यही बात करेंगे कि इनकी Cut off कब तक आएगी, नेक्स्ट Cut off एंड कितनी कम रहने वाली है। सबसे पहले फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। वैसे काफ़ी दिन से आपको वीडियो नहीं मिल रही है, वैसे क्या ही वीडियो मैं बनाऊँ फ्रेंड्स, आप लोगों का एडमिशन भी हो गया है, नई Cut off भी नहीं आ रही थी, तो मैं क्या ही बताऊँ। बट चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, आपकी जो क्लास है वो इस पर आपको चलेगी, ठीक है। जैसे हिंदी की है तो हिंदी की जैसे फर्स्ट चैप्टर है तो उसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको इसी पर मिलेगा, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके रख लीजिए। या फिर आप देख भी सकते हो, इसके पहले भी 2020 वाला भी आपको मिल जाएगा या फिर 2021 का, तो प्लीज़ आप देख लीजिए वो वाला, ठीक है। चलिए मैं फाइनली बता देता हूँ कि BA का यहाँ पर कब आएगा आप लोगों का। देखो अगर हम बात करें फ्रेंड्स यहाँ पर BA की Cut off की, तो ये लास्ट Cut off आई थी BA की अभी 20 तारीख को, ठीक है, 20 दिसंबर 2021 को, एंड एक आई थी 23/12/2021 को, जो कि फ्रेंड्स BA की Cut off यहाँ पर 20 तारीख को आई थी। उसका जो काउंसलिंग शुरू हुआ था वो शुरू हुआ था 28 दिसंबर से 30 दिसंबर तक। तो अभी आज कौन सा तारीख है, अभी आज है 27 दिसंबर, ठीक है। एंड इसमें फ्रेंड्स कैटेगरी वाइज आई थी, तो एक आई थी EWS की 28 को, एंड 29 को आई थी OBC की 168, एंड 30 को आई थी SC की 138, ठीक है। देखो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें कि इसकी नेक्स्ट Cut off कब आएगी, तो देखो परेशान मत होइएगा, क्योंकि यहाँ पर दिया है कि सीट की अवेलेबिलिटी के हिसाब से अभी एक और Cut off आ सकती है, क्योंकि हो सकता है कि 168 में OBC की सीट फिल ना हो तो ये Cut off कम कर दें, 160 के आसपास कर दें, या फिर 158 या फिर 155 के आसपास कर दें, एंड जाएगी भी है, ठीक है। तो कब तक आएगी Cut off, 30 दिसंबर तक तो अभी शेड्यूल ही है, तो 30 दिसंबर के बाद तो Cut off कंफर्म है, आ जाएगा। अगर वहीं पर हम बात करें फ्रेंड्स की CMP की, तो CMP की भी जो Cut off है वो BA वालों की वो 3 जनवरी कर दी है, आ गई थी Cut off बहुत पहले। यहाँ पर एक मिनट मैं दिखा देता हूँ आपको, ये फ्रेंड्स Cut off बहुत पहले आ गई थी, ठीक है। एंड इसका जो काउंसलिंग होगा वो तीस मतलब 3 जनवरी को होगा, एंड Cut off लगभग आ गई थी 20 या फिर 21 जनवरी के आसपास, मतलब 21 दिसंबर के आसपास आ गई थी। तो 3 जनवरी को इसका काउंसलिंग होगा BA का, तो उसके बाद ही Cut off आएगी। जाहिर सी बात है कि 4 तारीख को आएगी या फिर तीन मतलब 3 जनवरी के शाम तक आ जाएगी। एंड Main Campus वाली 1 जनवरी या फिर थर्ड मतलब थर्टीन दिसंबर के लास्ट में आ जाएगी, ठीक है। तो I hope आप समझ गए होंगे। एंड कट ऑफ इसकी तो और कम जाएगी, ठीक है, 150 के आसपास तो जाएगी जाएगी ही जाएगी, क्योंकि अभी ये अनरिजर्व की ही आई है, कैटेगरी वाइज नहीं आई है, ठीक है। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, सीट अभी काफ़ी मात्रा में बची है तो आपको ज़रूर कॉलेज मिल जाएगा। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।